हेलो दोस्तों, आप सभी का फिर से मैं स्वागत करता हूं अपने channel longtermshare LTS में। आज रविवार है, संडे है, तो कुछ कमेंट्स लेंगे, उन कमेंट्स के आधार पे वीडियो बनाएंगे। तो चलिए हम पहला कमेंट्स लेते हैं। तो यहाँ पे पहला कमेंट है सुशील कश्यप साहब का। इन्होंने कहा कि सर आपकी तीन चोर वाली कहानी ज़बरदस्त थी Bajaj Finance की। तो जिन्होंने उस समय Bajaj Finance में निवेश किया होगा बहुत ही फ़ायदा उनको मिल रहा होगा, डबल से ज़्यादा। तो एक वीडियो मैंने बनाया था, अगर आपने नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक्स मैं दे दूँगा, आप देखिएगा। तो यहाँ पे इन्होंने फिर आगे कहा है कि इन्फो एज पे आपकी एक्सपर्ट की राय की निवेदन है, I am in fifty percent profit, should I book and exit. Sushil ji आप एक काम करिए, आप अपने पैसे को पहले देखिए कि आपने जो पैसा लगाया था कितने दिन के लिए लगाया था, मतलब उस पैसे की आपको कितने दिन की ज़रूरत थी, ये भी ध्यान देना बहुत आवश्यक है। जो आप फंड लगाएं, आप लंबे समय के निवेशक हैं या फिर किसी कंपनी में चाहते हैं कि मैं अगर इस कंपनी से मुझे इतना प्रॉफिट मिल जाएगा तो मैं बुक कर लूँगा, तो अपने हिसाब से आप प्रॉफिट बुक कीजिए। क्योंकि होता क्या है ना कि अगर मैं यहाँ पे कह दूंगा तो मुझे बिल्कुल भी नहीं पता कि आपका किस प्रकार का फंड है, आपका जो पैसा है कितने दिन के लिए फ्री था, आपने कहाँ से उठाया था या आपका कौन सी सेविंग का पैसा है, मुझे बिल्कुल भी नहीं पता। आपको प्रॉफिट हो रहा चाहिए तो आप उतना प्रॉफिट बुक कर सकते हैं जितना आपने investment किया था। क्योंकि अगर मैं कह दूं कि आप प्रॉफिट बुक कर लीजिए और आगे और भाग गया तो आप कहेंगे सर आपने कहा था स्टॉक और आगे भाग गया। और मैं अगर कहूं कि प्रॉफिट मत बुक करिए और market नीचे चली गई तो आप कहेंगे कि आ, सर आपने जो है बताया नहीं था और हमारा फिर से लॉस हो रहा जो प्रॉफिट था, अगर हम प्रॉफिट बुक कर लेते तो बड़ी दुविधा की स्थिति हो जाती। ऐसे में आपके प्रश्न का उत्तर देना, और भी कई अन्य कमेंट्स आए हैं जो प्रॉफिट बुक करने के लिए मुझसे कह रहे हैं। तो सबसे पहले आपको ध्यान देना होगा कि प्रॉफिट बुकिंग कि आपको जो है कैपिटल गेन अगर हो रहा है तो ये सबसे पहले आपके लिए खुशी की बात है और उस हिसाब से आप खुद निर्णय लीजिए। यहाँ पे बंटी पांडे साहब ने कहा है कि सर नमस्ते, उन्नीस हज़ार छः सौ क्वांटिटी यस बैंक का लेना अब फल दे रहा है, प्रॉफिट बुक करूँ या अभी रुकूँ? बंटी साहब आप इतने दिन और रुक गए हैं, मतलब मुझे नहीं पता कि आपने उन्नीस हज़ार तो बहुत भारी क्वांटिटी ले ली थी यार, हमने तो एक दो हज़ार शेयर लेने के लिए बोला था जब एफ पी ओ में आया था जब बारह रुपये के, तो आपने बड़ी तल्लीनता से जो है प्रतीक्षा किया है और उसका जो मीठा फल मिल रहा है तो आप स्वयं उसका भोग कीजिए, आप मुझसे मत पूछिए। अगर आपको लगता है कुछ परसेंट प्रॉफिट बुक करना चाहिए तो आप बुक कर लीजिए। अगर आपको लगता है कि नहीं यस बैंक अभी और देगा तो आपको होल्ड रहना चाहिए। जैसे मैंने कहा था कि मैं इसको ढाई साल तक होल्ड करूंगा, जो मैंने बारह रुपये में भी लिया था और जब साढ़े ग्यारह रुपये में भी गया था यस बैंक तब भी मैंने लिया था, और मैं इस चीज़ के लिए भी प्रिपेयर था क्योंकि जब गवर्नमेंट किसी चीज़ के पीछे पड़ जाती है हाथ धो के तो उसका कोई नहीं कुछ बिगाड़ सकता। तो मैं इस चीज़ के लिए भी प्रिपेयर था कि अगर पाँच रुपये भी चला जाएगा ना, जो उसका लाइफ टाइम लो है, तो भी मैं और ख़रीदारी करूँगा, देखा जाएगा। तो इस हिसाब से बंटी साहब आप अपनी स्थिति जैसा भी आप चाहें आप अपने हिसाब से निर्णय लीजिए, क्योंकि इतनी क्वांटिटी तो आपने अपने हिसाब से लिया, अपने हिसाब से रिस्क लिया, उसका फल भी आपको मिल रहा है, या कुछ प्रतिशत जो है प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। यहाँ पे गीता मैडम का है कमेंट, कई वीडियोस में आ चुका है कि सर मैं चौंतीस वर्ष की हूँ और पाँच साल तक पचास लाख तक कमाना चाहती हूँ, तो कौन से स्टॉक्स लूँ, मेरी सैलरी भी बस दस हज़ार ही है, प्लीज़ सर रिप्लाई करिएगा। गीता जी देखिए, आपके कमेंट के माध्यम से और लोगों को भी शायद मालूम पड़े, इसलिए मैंने आपका कमेंट लिया है। कई कमेंट्स आपके प्राप्त हुए मुझे। देखिए गीता जी, इसमें मैं क्या जादू कर सकता हूँ आपको कि जो है आपको आपका पैसा पाँच साल में पचास लाख हो जाए, क्योंकि आपका जो investment है वो बहुत थोड़ी पूंजी है और आपका जो पीरियड भी है पाँच साल तक है, तो कंपाउंडिंग का बहुत ज़्यादा फ़ायदा नहीं मिल पाएगा। अगर आप दस हज़ार से भी निवेश करते हैं, हम आगे चलेंगे, आप अंत तक वीडियो देखिएगा, हम बताएंगे। तो मैं आपसे यही कहूँगा कि आप पचास लाख की ख्वाहिश मत रखिए, आप बस जो भी आप बचा सकें, अगर आपकी सैलरी दस हज़ार है तो उसमें से कितनी सेविंग कर पा रही हैं, उस सेविंग को आप अच्छी अच्छी कंपनियों में निवेश करिए। मैंने समय समय पे अलग अलग पोर्टफोलियोज़ बनाए हैं, तो आप मोस्टली जो है आप सिक्सटी परसेंट लार्ज कैप कंपनियों में रखिए, जो बीस परसेंट है उसको मिड कैप और उसके बाद जो भी है स्मॉल कैप में रखिए। तो इस तरीके से आप अपने जो भी सेविंग कर रही हैं उसका एक्सपोजर रखिए। यहाँ पे मिस्टर घंची साहब ने पूछा है, संभवतः मैं शुद्धता से इनका नाम नहीं उच्चारण कर पा रहा हूँ, इसके लिए क्षमा चाहूँगा, मिस्टर घंची साहब, ठीक है। नमस्ते सर, आपका वीडियो दिशावान है, लेकिन सर मैंने पेनी शेयर दो हज़ार अट्ठारह में बाई किए थे, आज इनमें से कुछ डिलिस्टिंग हो गए हैं और कुछ अस्सी प्रतिशत तक का लॉस में है। सबसे ज़्यादा होल्डिंग मैंने इलेक्ट्रोस्टील स्टील लिमिटेड में है, अब ये कंपनी डिलिस्ट हो गई है, क्या करूं सर, इसमें हेल्प में। बंधु देखिए घंची साहब, जो हो गया सो हो गया, आगे से आप ध्यान रखिएगा कि पेनी स्टॉक के चक्कर में मत पड़िएगा। छोटी प्राइस बड़ी प्राइस डज नॉट मैटर, आप अच्छी कंपनी के शेयर उठाइए, भले चाहे थोड़ा महंगा हो, लेकिन आपको ये दिन नहीं देखने पड़ेंगे कि आपका लॉस जो है या डिलिस्ट हो गई, ये सारी चीज़ें नहीं देखने को मिलेंगी। तो आगे से ध्यान रखिएगा, आप पेनी के चक्कर में मत पड़िए। यहाँ पे वेंकटेश शानबाग साहब ने कहा है, sir you are absolutely right and your advice goes a long way in making money in stocks. With continuous monitoring my investment of five thousand in Deepak Nitrite has made eight point four zero lakhs. You know आठ लाख चालीस हज़ार बन चुके हैं and fifteen thousand in Havells has made twelve point five lakhs, यानी साढ़े बारह lakh. After bonus and stock split, it's magic of compounding and patience always pays. Thanks, it's an excellent advice to investors. Venkatesh ji, यही मैं चाहता हूं कि जिस प्रकार से आप बहुत वर्षों से लगे पड़े हैं और आपने विचार जो है व्यक्त किए, आपने ये प्रूव किया, आपने अनुमोदन किया, मैं इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं कि और भी ये निवेशक समझ जाएं कि जो कंपाउंडिंग का असर है जो कंपाउंडिंग का लाभ है वो एक लंबे समय में मिलता है। अगर आप अच्छी कंपनियों में बने हैं धैर्यपूर्वक और अनवरत निवेश करते जाते हैं तो ज़रूर आप वेंकटेश साहब जैसे अच्छा खासा पैसा बना सकते हैं। जबकि इन्होंने पाँच हज़ार की जो है investment की है and fifteen thousand in Havells has made साढ़े बारह लाख रुपए। तो आप देख लीजिए बोनस और स्प्लिट समय समय पे कंपनियां देती रहती हैं, फिर वो उनका प्राइस आधा हो जाता है, फिर वो अपने मूल प्राइस पे आती हैं, इस तरीके से बढ़ती रहती हैं। तो thank you Venkatesh साहब, आपने जो एक्सपीरियंस शेयर किया, संभवतः और भी निवेशक इस चीज़ से जागरूक होंगे और एक लंबे समय के लिए पैसा होल्ड करके अच्छा खासा पैसा बना सकते हैं। यहाँ पे मैं इनका नाम छुपा रहा हूँ क्योंकि इन्होंने एंड में लिखा हुआ है कि please do not disclose my name. Hello sir, I am an engineer by profession. I have taken a home loan of twenty lakh. Now I have cash with me, but I want to invest that amount in good stocks rather than repay the loan, as home loan interest is less and we can generate better returns. Could you please suggest if it's a better idea or not? Thanks in advance. I don't want to disclose my name. Thanks and regards. इनका नाम सचिन है, लेकिन मैं सरनेम नहीं ले रहा हूँ। सचिन तेंदुलकर भी हो सकते हैं, सचिन पिलगांवकर भी हो सकते हैं, सेलिब्रिटीज़ हैं, सचिन और भी कई हो सकते हैं, तो सरनेम नहीं ले रहा हूँ, सचिन नाम से संबोधित कर रहा हूँ इंजीनियर साहब को। तो सचिन जी, मैं आपसे यही कहना चाहूँगा कि अब मैं अगर कहूँ कि आपने 20 लाख का होम लोन लिया, मतलब आपने घर लिया, ये पहले बहुत अच्छा काम किया आपने। कहीं भी investment करने से पहले, मान लीजिए आप शेयर मार्किट में अगर investment कर देते तो ना तो आपके पास छत थी, ना तो आपके खाते में पैसे थे, आपको सिर्फ एक वर्चुअल डिजिटल रूप में दिखता था कि आपकी इतनी होल्डिंग है, जो भी उसकी वैल्यू होती, चाहे कम होती चाहे ज़्यादा होती। आपने घर लिया, आपको घर दिखता है फिजिकल रूप में, छत है, सोते हैं, रहते हैं, बेडरूम है, वॉशरूम है, सब कुछ है, किचन है, यही एक छोटी सी दुनिया है। बहुत अच्छा किया घर लिया। तो होम लोन मुझे ऐसा लगता है कि होम लोन लेना चाहिए जिनकी रेगुलर इनकम है और जिनके पास इकट्ठा पैसा नहीं है, तो यही एक रेट ऑफ इंटरेस्ट में सस्ता लोन है, लेकिन एक लंबे पीरियड में हालांकि वो आपको ज़्यादा डबल से ज़्यादा पे करना पड़ता है, परंतु वो आपको अखरता नहीं है, आपको चुभता नहीं है, है ना। जैसे कि पर्सनल लोन आपने ले लिया, क्योंकि इसमें क्या होता है कि जो लोन पे कर रहे हैं उसमें टैक्स बेनिफिट भी मिलता है, साथ ही साथ आपकी जो प्रॉपर्टी होती है वो भी कहीं ना कहीं मल्टीप्लाई होती रहती है। आखिरकार 20 साल के लिए अगर आपने लोन लिया होगा तो 20 वर्षों में प्रॉपर्टी कुछ तो बढ़ेगी। तो इधर एक तो आपका खुद का घर हो जाता है और आपकी प्रॉपर्टी कैपिटल गेन का भी लाभ मिलता है। उसके पश्चात आपने पूछा है मुझसे कि इनके पास कैश भी है, लेकिन कैश डालने के बजाय इन्होंने जो है होम लोन लिया है, जहां तक मैं आपके कमेंट से समझ पा रहा हूं। तो बंधु मैं यही कहूँगा कि जो 20 लाख रुपए आपके पास है तो होम लोन जो भी आपकी सैलरी हो, क्योंकि आप इंजीनियर हैं, 20 लाख की ईएमआई अगर मैं मैक्स टू मैक्स मानूं तो भी 18,000 या 20,000 से ज़्यादा नहीं होगी, ठीक है। अगर 20 वर्षों के लिए लिया है आपने, इतना तो मान के चलिए, इससे ज़्यादा नहीं होगी, इससे कम ही हो सकती है जो भी रेट ऑफ इंटरेस्ट पे आपने लिया हो।
बीस वर्षों के लिए। अब ये मुझे नहीं पता एग्जैक्ट कि आपने कितना लोन लिया है, कितना डाउन पेमेंट दिया था, या फिर आ, क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट था और कितने वर्षों के लिए लिया है ना। तो इस वजह से हम बीस वर्ष मान के चलते हैं। अब आपने होम लोन लिया, अब जो बीस लाख आप market में डायरेक्ट निवेश करना चाहते हैं, आप जैसे ही बीस लाख रुपए डालेंगे ना, आपका सीधा थोड़े दिन बाद दस लाख रुपए रह जाएगा और आप फ्रस्ट्रेट हो जाएंगे। तो मैं बेस्ट तरीका आपको बताता हूं कि आपका बीस लाख भी सुरक्षित रहेगा। देखिए, बाकी चीज़ें आपकी सेविंग चल ही रही होंगी, मान लीजिए आप पीपीएफ में भी डालते होंगे, ईपीएफ में डालते होंगे, जो भी हैं, और भी अन्य पॉलिसीज़ आपने ले रखी होंगी क्योंकि आप एक एम्प्लॉय हैं। तो इसके बावजूद भी जो बीस लाख है, अगर आप शेयर में डायरेक्ट डालेंगे तो खतरे से खाली नहीं है। सबसे पहले आप सिंपल से जाइए, फिक्स डिपॉजिट कीजिए बीस लाख का, क्योंकि वही एक फिक्स डिपॉजिट है जो तुरंत लिक्विडेट हो सकता है। आप प्रॉपर्टी अगर कैश में ख़रीदेंगे दूसरी, तो वो लिक्विडेट नहीं हो पाएगी इतनी जल्दी। प्रॉपर्टी बेचना ख़रीदना बड़े तामझाम है। शेयर मार्केट में भी डालिए, लेकिन अगर आप बीस लाख को फिक्स डिपॉजिट में डालते हैं तो वो सेव कर लीजिए। उसका जो रेट ऑफ इंटरेस्ट मान लीजिए कि छः परसेंट मान लीजिए, पकड़ लीजिए, तो आपको बीस लाख का साल में कितना मिलेगा? मेरे ख्याल से छः परसेंट के हिसाब से एक लाख बीस हज़ार। अब एक लाख बीस हज़ार को अगर आप डिवाइड करते हैं बारह महीने में तो दस हज़ार पर मंथ, तो दस हज़ार पर मंथ उसी रेट ऑफ इंटरेस्ट को आप कुमुलेटिव पे आउट लीजिए, उसी को जो है आप दस हज़ार पर मंथ को एसआईपी के मोड पे stock market में डालिए। हो सकता है कि आप कुछ म्यूचुअल फंड्स में भी डालें, हो सकता है कि आप डायरेक्ट इक्विटी में भी डालें। तो जो आपका मूल जो बीस लाख है ना, उससे आप छेड़छाड़ नहीं कर पाएंगे, वो फिक्स रहेगा। आप सीखते जाइए शेयर मार्केट के बारे में और साथ ही साथ एक्सपीरियंस लेते जाइए, बिना खोए आपकी मूल मनी। कम डालिए, चलेगा। अगर आपकी किस्मत में ज़्यादा पैसा लिखा होगा तो शेयर मार्केट में ऐसे भी स्टॉक्स हैं जिन पे आप डालेंगे वो एक साल में ही दो तीन गुना कर देते हैं, लेकिन एक साल में ख़त्म भी कर देते हैं। तो इस वजह से मूल सुरक्षित करिए। आपका एक होम लोन भी चल रहा है, उसकी ईएमआई पे कर रहे हैं, आप stock market में भी डालिए, अच्छा कैपिटल गेन मिलता है इसमें, नो डाउट, इसमें कोई दो राय नहीं। तो आइए समझते हैं किस प्रकार से हम stock market में इस पैसे को डाल सकते हैं। देखिए, यहाँ पे एसआईपी कैलकुलेटर है। ये एसआईपी कैलकुलेटर में हमने यहाँ पे लगाया है कि मंथली investment ten thousand, expected returns जो हम अपेक्षा करते हैं कि पंद्रह प्रतिशत, देखिए पंद्रह प्रतिशत हमारा इंडेक्स जो हमारा sensex है, sensex जब से है एग्जिस्ट कर रहा है, चालीस वर्षों का हम पकड़ लेते हैं तो भी एवरेज पंद्रह प्रतिशत के आसपास ही रिटर्न दे रहा है। तो आप समझ गए। तो मिनिमम इतना मान के चलिए कि इससे कम मान के चलिए तो फिक्स डिपॉजिट ही बेहतर है। जबकि कुछ स्टॉक्स बहुत ज़बरदस्त परफॉर्म करते हैं, तो ओवरऑल जो एवरेज परसेंटेज हम निकालते हैं पंद्रह प्रतिशत मान के चलते हैं बीस सालों के लिए, क्योंकि आपका साइड में होम लोन जो है बीस सालों का चल रहा है, आप उसकी किस्त भर रहे हैं अपनी मेहनत की कमाई से, आप अपने जो भी सैलरी आती है। साथ ही साथ जो आपने फिक्स डिपॉजिट मान लीजिए किया, उसका दस हज़ार रुपये जो आपको मिल रहा है उसको आपने यहाँ पे डाला मंथली।
अब जो है आपकी अमाउंट हो जाती है मैच्योरिटी अमाउंट एक करोड़ इक्यावन लाख उनसठ हज़ार पाँच सौ पचास रुपये। बीस साल बाद पंद्रह परसेंट सी ए जी आर के हिसाब से दस हज़ार पर मंथ आपको डालने पे एक करोड़ इक्यावन लाख उनसठ हज़ार पाँच सौ नब्बे आपको मिलेगा। अगर एक्सपेक्टेड रिटर्न ज़्यादा हो सकता है तो और ज़्यादा आपका जो है मैच्योरिटी अमाउंट होगी। इस तरीके से अगर आप निवेश करेंगे तो 20 लाख आपके सुरक्षित हैं, 20 साल बाद आपको ये अमाउंट मिलेगी। साथ ही साथ आपका जो होम लोन है वो भी 20 साल में ख़त्म हो जाएगा। चाहिए तो आपके पास अगर ज़्यादा पैसा आ जाता है तो होम लोन को और जल्दी ख़त्म करने की कोशिश करें। तो ऐसे बहुत सारे मैंने जो है वीडियोस बनाए हैं, आपको अपने हिसाब से थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। कुछ नई लिस्टेड कंपनियां भी हैं, कुछ पुरानी बहुत बेहतरीन कंपनियां हैं, तो थोड़ा सा परिश्रम आपको करना पड़ेगा, प्लेलिस्ट में जाना पड़ेगा, आपको पोर्टफोलियोज चेक करने पड़ेंगे। देखिए newly listed nine stocks multibagger portfolio, लाखों नए निवेशकों के लिए शेयर बाजार का बेसिक ज्ञान। तुम ऑफिस बॉय ज़रूर, लेकिन जो शेयर्स तुमने लिए हैं एक दिन ज़रूर कंपनी के मालिक बनोगे। Seven stocks for retired person, जो लोग रिटायर्ड पर्सन हैं। सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड्स क्या है, अरबपति कैसे बने, इस तरीके के कई सारे वीडियोज़ हैं जो अलग-अलग प्लेलिस्ट में हैं। और जो वीडियोज़ हैं उनमें भी अभी आप जा सकते हैं, एफ एल इंडिया या फिर अंबर इंटरप्राइजेस या फिर पॉलीकैब इंडिया या फिर बजाज हेल्थ केयर, I R C T C के बारे में जानें, एस बी आई कार्ड्स के बारे में जानें। जो वाकई करोड़ों कमाना चाहते हैं उनके लिए अब तक का बेस्ट वीडियो ये भी देखें। Top ten P S U companies for dividend passive income, अगर आप पैसिव इनकम में बिलीव करना चाहते हैं, निवेश करना चाहते हैं। फाइन ऑर्गेनिक्स, इस तरीके से कुछ लोगों के मैंने पोर्टफोलियोज़ भी शेयर किए हैं और अगर उनमें कुछ खराबी रही तो उनको बताने की कोशिश की है, जैसे कि सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स के 18 स्टॉक्स, बॉर्डर पर तैनात फौजी भाई का जो है पोर्टफोलियो, एफडी से अच्छा डिविडेंड और मल्टी बैगर रिटर्न्स, फार्मा की बढ़िया कंपनी, कैसे हम जो है शेयर को किसी को गिफ्ट करें, वो वीडियो देखिए। पक्का यहाँ पे इंडिया मार्ट इंटरमेश का हमने वीडियो बनाया था, पक्का करोड़पति बनोगे। केमिकल की जो ब्लैक रोज़ बनाई थी, Bajaj finance, ten stocks from eight sectors, आठ डिफरेंट सेक्टर्स के जो है हमने दस स्टॉक यहाँ पे बताए हैं। तो थोड़ा सा परिश्रम कर लीजिए, मेहनत कर लीजिए। इस तरीके से टॉप बोनस है, डिविडेंड पेइंग कंपनी, ऐसी कंपनी बड़ी बन जाती है। ये हिंदुस्तान फूड्स जो एफ एम सी जी कंपनी है, कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग वाली, तो ये सारी कंपनियां हैं। देखिए अपने अपने हिसाब से आप इसमें रिसर्च कीजिए, थोड़ी मेहनत कीजिए, अलग-अलग सेक्टर की अलग-अलग कंपनियां का चुनाव कर सकते हैं, फिर स्टॉक्स में निवेश करें। अदरवाइज़ नहीं समझ में आता तो आधा पैसा म्यूचुअल फंड्स में डालें, आधा पैसा स्टॉक्स में निवेश करें। market मूड इंडेक्स है, आपको लगता है कि market बहुत ज़्यादा इस समय ओवरबॉट जोन में है, बहुत ज़्यादा बबल क्रिएट किया गया है, आपको लगता है कभी भी क्रैश हो सकती है, तो market में ये ख़तरा हमेशा बना रहता है। यहाँ पे देखिए market मूड इंडेक्स है इस साइट पे, तो यहाँ पे ग्रीड, एक्सट्रीमली ग्रीड अगर हो जाएगा तो यहाँ पे ख़तरा हो जाता है, फिर ये कंसोलिडेट हो जाता है। तो जब एक्सट्रीम फियर था, जब मार्च में गिरावट आई थी, है ना, तो इस तरीके से ध्यान रखना पड़ता है। तो ये एक तरीके का ये भी सिग्नल है कि मान लीजिए कि आप गाड़ी चला रहे हैं और रास्ते में आपको ट्रैफिक दिखता है तो ट्रैफिक सिग्नल कैसे होते हैं? ग्रीन है तो आप निकल सकते हैं, येलो है तो आप देख सुन के निकलेंगे, अगर रेड है तो आपको वेट करना पड़ेगा, आप बाइंग वहाँ पे नहीं कर सकते। आप ख़रीदारी बंद कर दीजिए अगर ख़तरे का निशान है, एक्सट्रीमली ग्रीड। और अगर आपको लगता है कि इस समय माहौल ठीक है और बॉट जोन में नहीं है, market में गिरावट आ चुकी है, थोड़ा कंसोलिडेशन हो चुका है, तो उस समय एंट्री ले सकते हैं। अदरवाइज़ येलो लाइट यानी कि जो है देख सुन के चलें, थोड़ा थोड़ा ख़रीदते रहेंगे एसआईपी मोड पे, तो उनको कभी नुकसान नहीं होता। उस पर मैंने वीडियोस काफ़ी बनाए हैं, आप डिप्रेस मत होइए, ये तरीका अपनाइए, शेयर बाज़ार में कभी लॉस नहीं होगा। तो मेरा जो मकसद है आप लोगों को शिक्षित करना, जितना मैं समझ सकता हूँ इस शेयर मार्केट को आपको बताता हूँ, सीखता हूँ, सिखाने की कोशिश करता हूँ। कोई सुझाव हो तो ज़रूर आप कमेंट बॉक्स में रखिएगा। बहुत बहुत आपका धन्यवाद।